तो Hello dosto, आपके सामने भी कभी ना कभी मोबाइल अपडेट का ऑप्शन इस तरह का आया होगा और आप लोग ये सोच रहे होंगे कि अपडेट अगर मोबाइल हम करेंगे तो आखिर मोबाइल के सॉफ्टवेयर में क्या-क्या अपडेट होगा। तो सबसे पहले आप लोग ये जान लीजिए कि मोबाइल अपडेट आता क्यों है। मोबाइल अपडेट इसलिए आता है कि मान लीजिए कि आपने दो साल पहले मोबाइल खरीदी हुई है और उसके बाद मोबाइल कंपनी ने उस मोबाइल में जो भी एप्लीकेशन दिया रहता है पहले से, जैसे कि मान लीजिए कैलकुलेटर, कैलेंडर, ये सब दिया रहता है और उसमें कुछ चेंज करना रहेगा तो क्या करेगा, आपको अपडेट देगा। तो उसके बाद आप अपडेट करेंगे तो आपका मोबाइल, जैसे कि आज कोई मोबाइल खरीदेगा और दो साल पहले आप खरीदे रहेंगे तो दोनों का कैलकुलेटर सेम हो जाएगा अगर आप अपडेट कर देंगे तो। और दोस्तों अगर आपको चेक करना है कि आखिर आप मेरे पास अपडेट आया है तो क्या-क्या चीज़ का आया है ये कैसे देख सकते हैं, तो मैं वो भी सिखा दे रहा हूँ कैसे देखना है। देखिए मेरे पास अभी सॉफ्टवेयर अपडेट का है, यहाँ पर मैसेज आ चुका है ऊपर, ये देखिए, इस पर हम क्लिक कर ले रहे हैं। तो इस पर क्लिक किए तो उसके बाद हम अंदर जा रहे हैं। अभी यहाँ पर आने के बाद देखिए इंस्टॉल नाम का ऑप्शन आ रहा है, तो दो सौ एक एम बी हमारा खर्चा होगा और ये सब उसके बारे में दिया रहेगा कि क्या-क्या आप लोग यहाँ पर अपडेट हो जाएगा आपका। तो देखिए आपके पास जो कैलकुलेटर आया रहेगा वो भी अपडेट हो जाएगा। यहाँ पर लिखा गया है add the number system conversion feature, यानी कि जो भी नया ये सिस्टम बनाया होगा ना, ओप्पो का फ़ोन है मेरा, तो ओप्पो ने कुछ भी नया ऐड किया रहेगा नया मोबाइल में तो वो सब इसमें भी आ जाएगा, भले ही मेरा दो साल पुराना फ़ोन है तो क्या हुआ। कंपास भी चेंज होगा, फ़ोटो वाला भी एप्लीकेशन जो है वो भी चेंज होगा, स्क्रीनशॉट लेने का भी तरीका मेरा चेंज हो जाएगा। अब जो पहले लेते हैं उससे तो अच्छा ही क्वालिटी आएगा, जैसे जैसे कि अपडेट होने के बाद पहले से ज़्यादा अच्छा ही होता है, ख़राब नहीं होता है। यहाँ पर सिस्टम जो है इम्प्रूव हो जाएगा, इम्प्रूव सिस्टम स्टेबिलिटी ये सब होने वाला है अपडेट करने के बाद। तो मेरा दो सौ एम बी खर्चा होगा, तो अभी मेरे पास दो सौ एम बी खर्चा करने के लिए है नहीं, नहीं तो मैं अभी अपडेट करके दिखा देता। और अपडेट करने के बाद बंद भी हो जाता है। अगर आपको अपडेट करना होगा तो आप लोग इस पर क्लिक कर दीजिए, तो इस पर क्लिक कर देंगे तो ये वेरीफाई होगा पहले। वेरीफाई होने के बाद अब बोलेगा कि यहाँ पर अपडेट हो गया।
जब अपडेट कंप्लीट हो जाएगा तो फ़ोन बंद होकर चालू होगा।